Hello everyone, I am Ayesha from National Academy of Fire and Safety. तो आज मैं आपको Work Permit के बारे में बताऊंगी। Work Permit क्या होता है, कितने टाइप के Work Permit होते हैं, कौन इसे इशू करता है, Work Permit System कैसे इशू किया जाता है, ठीक है, इन सब के बारे में मैं आपको बताऊंगी कि Work Permit System पूरा होता क्या है, इसे करने से हमें क्या बेनिफिट होते हैं, हम अगर Work Permit System अपनी वर्क प्लेस पे रखते हैं, मेंटेन करते हैं, तो हमें क्या बेनिफिट इससे मिलता है, ये सारी चीज़ें मैं आपको आज बताने वाली हूँ। तो देखिए, Work Permit System होता क्या है। Work Permit यानी कि किसी काम को करने के लिए परमिशन देना, ठीक है। अब परमिशन कैसे देना और ये इसे Work Permit क्यों बोला जाता है। Work Permit System जो है वो एक ऐसा फॉर्मूला है, अपनी वर्क प्लेस पे अगर कोई काम किसी, मान लीजिए किसी पर्टिकुलर काम को करने के लिए कोई जा रहा है, ठीक है, कहीं भी जिस भी प्लेस पे काम किया जा रहा है उसको सेफ एंड सिक्योर करना, ठीक है। इससे हम क्या कर सकते हैं, अपनी safety मेंटेन कर सकते हैं, जो भी वर्क प्लेस पे हमारा काम हो रहा है वहाँ पे safety मेंटेन कर सकते हैं। हम कंट्रोल कर सकते हैं कि स्पेसिफिक वर्क पे उधर होने वाली एक्टिविटीज़ पे, ठीक है। और साथ ही हम हमारे पास हम, हम जो है वर्क प्लेस अगर मेंटेन करते हैं, वर्क प्लेस पर Work Permit अगर मेंटेन करके रखते हैं, इशू करते हैं, तो जो वहाँ पे होने वाले हज़ार्ड्स हैं उनको भी हम रोक सकते हैं, ठीक है। इससे हमारे एम्प्लॉयज़ की हेल्थ और safety पर भी कोई इफ़ेक्ट नहीं पड़ेगा अगर हम Work Permit इशू करते हैं तो, ठीक है। तो Work Permit System जो है वो एग्जैक्टली कैसे किया जाता है, इशू कैसे किया जाता है, है ना। तो देख ली देखिए क्या होता है, जैसे कि मान लीजिए कोई भी वर्क एट हाइट पर Work Permit इशू करना है, ठीक है। तो क्या होगा, जो भी वहाँ का safety ऑफिसर है या जो भी safety इंजीनियर है वो उस जगह पे जाएगा और पूरा ऑब्जर्व करेगा कि वहाँ पे जो जो ज़रूरी सामान है, जो जो इक्विपमेंट है वो अवेलेबल है या नहीं। इस तरीके से वो एक चेकलिस्ट मेंटेन करेगा, जो सामान है वो उस पर तो येस करेगा और जो नहीं है वो सारे वहाँ पे प्रोवाइड करवाएगा। उसके बाद Work Permit इशू किया जाता है, ठीक है, किसी भी प्लेस पर वर्क करने के लिए। तो इससे क्या होगा, जो सारी चीज़ें नहीं थी वो वहाँ अवेलेबल हो जाएंगी। ऐसा तो नहीं होगा ना फिर कि कोई वर्क करने चला गया कोई भी पर्सन, उसके बाद वो देखा जा रहा है कि अरे ये सामान तो नहीं है। इसकी वजह से अगर ऐसा होता है कि कोई सामान नहीं है तो आपका वर्क भी जो काम चल रहा है वो रुकेगा। पर अगर हम Work Permit, Permit जो है इशू करते हैं तो उससे पहले ये सारी चीज़ें नोटिस कर ली जाती हैं कि क्या सामान अवेलेबल है, क्या नहीं है, कौन पर्सन वहाँ काम करने जाने वाला है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें इसमें नोटिस कर सकते हैं हम और उसके बाद हम Work Permit इशू कर सकते हैं।
तो ये तो बात हो गई इशू करने की कि मतलब उससे पहले क्या क्या प्रोसीजर किया जाता है, उसके बाद Work Permit दिया जाता है, ठीक है। इससे क्या हुआ, पर्टिकुलर प्लेस पे जो भी वर्क हो रहा है उसका हमें पता भी रहेगा कि वहाँ पर ये वर्क चल रहा है, अगर हम इशू करते हैं Work Permit तो। और वहाँ पर हम पहले से ही safety पूरी देख के आ सकते हैं, देख चुके होते हैं कि ऐसा तो नहीं कि कोई पर्सन वहाँ काम करने जाए तो उसको कोई भी हार्म हो। तो ये सारी चीज़ें हम Work Permit के थ्रू चेक कर सकते हैं, ठीक है। अब हम बात करेंगे Work Permit System जो है वो होते कितने टाइप के हैं। अब देखिए, जो Work Permit System है, जो Work Permit है वो टाइप्स कितने टाइप्स के होते हैं। Work Permit System मैंने आपको बता दिया। Work Permit कितने टाइप के होते हैं। Work Permit जो है वो मेन अपने एट टाइप के Work Permit होते हैं, आठ तरीके के Work Permit होते हैं। उसके बाद इससे ज़्यादा आप अपने अकॉर्डिंग किसी भी वर्क प्लेस पे अगर वर्क कर रहे हैं तो उस पर आप अपने अकॉर्डिंग बढ़ा सकते हैं Work Permit. पर बेसिकली ये एट टाइप के होते हैं जो मेन रहते हैं। वो रहते हैं हॉट Work Permit, जैसे कि कोई भी गर्म जगह पर कोई काम करने जा रहा है तो उसको पर उसकी देखभाल करना, पहले देख के आना, पूरा ऑब्जर्व करना, चेकलिस्ट मेंटेन करना, उसके बाद Work Permit इशू करना। वैसे ही सेम है कोल्ड Work Permit, फिर उसके बाद है केमिकल और acid Work Permit, then work at height permit, excavation permit, electrical Work Permit, confined space Work Permit और अर्थ मूविंग इक्विपमेंट permit, ठीक है। अर्थ मूविंग इक्विपमेंट क्या होते हैं, जैसे कि मान लीजिए रोड रोलर हो गया या फिर फॉकलिफ्ट हो गई, जो फॉकलिफ्ट रहती है जो व्हीकल वाली वो हो गई, इन सब के भी Work Permit होने चाहिए। ऐसा तो नहीं जो भी व्हीकल जा रहा है और उस पर ऐसी कुछ मटेरियल हो जिससे अनसेफ एक्ट बन सकता है तो वो चेक करना, ठीक है, उसके बाद इशू करना। कन्फाइंड स्पेस क्या होता है, जैसे कि कोई भी ऐसी जगह जहाँ ऑक्सीजन अवेलेबल ना हो, तो उसके लिए क्या है, जो भी वर्कर हम वहाँ भेज रहे हैं तो चेक कर लेना कि कहीं उस वर्कर को सांस की प्रॉब्लम तो नहीं है, ठीक है। उसके बाद अगर वो बिल्कुल परफेक्ट है, वो इंसान फिज़िकली बिल्कुल मेंटेन्ड है, बिल्कुल एबल है उस वर्क को करने के लिए, तो उसके बाद उसको बी ए सेट देना, यानी कि ब्रीथिंग अपरेटस सेट देना, और उसके बाद चेक भी कर लेना उसके अंदर कितनी गैस है। ऐसा तो नहीं वर्क फिनिश होने से पहले उसकी गैस ख़त्म हो जाए और जो वर्कर है उसको प्रॉब्लम आए, ठीक है। तो इस तरीके से हम ये सारी चीज़ें पहले चेक कर लेते हैं, उसके बाद Work Permit इशू करते हैं इन सारी प्लेसेस के लिए। और उसके बाद क्या होता है, अगर कोई भी इंडस्ट्री में हैं आप या वर्क प्लेस कोई भी डिफरेंट जगह पे हैं, तो आठ के अलावा आप अपने अकॉर्डिंग Work Permit जो है वो इशू कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सारे तो हो गए अपने आठ Work Permit. इसमें हम सब पहले यही चेक करेंगे, जो भी वर्क प्लेस पर वर्क करना स्टार्ट कर रहे हैं तो उसकी अनसेफ एक्ट, अनसेफ कंडीशन सारी चेक कर लेंगे। जो भी सामान लगने वाला है काम करने के लिए वो सारा मटेरियल जो है वो अवेलेबल है या नहीं, ये सारी चीज़ें चेक करने के बाद Work Permit इशू किया जाता है, ठीक है।
अब जो work permit है वो साइन कौन करता है, कौन इशू करता है वो work permit? अब ये जो work permit है ये safety डिपार्टमेंट की तरफ की ओर से साइन किया जाता है। safety डिपार्टमेंट वाले इसे साइन करते हैं, क्योंकि safety डिपार्टमेंट वालों का ही काम है इंस्पेक्शन करना, है ना। वही इंस्पेक्शन करेंगे, वही उस प्लेस को ऑब्जर्व करेंगे, जो भी अनसेफ एक्ट है, अनसेफ कंडीशन है वो सारी चेक करेंगे, एक चेकलिस्ट मेंटेन करेंगे, उसके बाद उन्हीं के थ्रू वो work permit इशू किया जाता है, उनके साइन होते हैं कि हाँ हाँ हमने ये वर्क प्लेस चेक कर ली है, ये काम करने के लिए अब एबल है, अब इधर जाके आप काम कर सकते हैं, ठीक है। और जो भी पर्सन काम कर रहा है उसकी भी safety देखनी होती है, तो इसलिए सारे इक्विपमेंट्स जो रहते हैं वो वहाँ पे अवेलेबल कराते हैं। अगर हाइट पे जा रहा है तो देखना होता है कि वो safety हार्नेस उसके पास है या नहीं, हेलमेट उसने पहन रखा है या नहीं, है ना। ये सारी चीज़ें नोटिस करना भी safety डिपार्टमेंट से ही काम किया जाता है, ये सारा सब कुछ ऑब्जर्व किया जाता है, उसी के बाद ये work permit पे साइन किए जाते हैं, ठीक है। तो इसकी क्यों ज़रूरत पड़ती है work permit की? ये इसीलिए ज़रूरी है ताकि जो भी हम काम कर रहे हैं वो बिल्कुल safety से हो जाए, हज़ार हज़ार जो हैं वो कम से कम होने पाए, ख़तरे की कोई भी सिचुएशन ना बनने पाए, अनसेफ एक्ट या कंडीशन ना होने पाए, और जो एक्सीडेंट लेवल है वो भी डिक्रीज़ हो सके, है ना। ऐसे करने से हम अपने यहाँ के एक्सीडेंट्स को भी रोक सकते हैं, क्योंकि जब पहले उस वर्क पे जाके हमने चेक कर लिया है, सब कुछ चेक कर लिया है, कोई भी ऐसी सिचुएशन नहीं है, तो फिर कैसे एक्सीडेंट हो सकता है ना। तो ये सारी चीज़ें अगर हम ध्यान रखते हैं और work permit अगर इशू करते हैं तो हम अपनी वर्क प्लेस को बिल्कुल सेफ़ एंड सिक्योर बना सकते हैं, ठीक है। तो ये तो था work permit system. So thank you.